सो बूस्टिंग, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि आपने एक चीज़ स्टार्ट की, ठीक है, और वो स्टार्ट में स्लो है, लेकिन आप फिर बाद में उसको तेज़ करते जा रहे हैं, बूस्ट करते जा रहे हैं। इसका मतलब यही है कोई चीज़ स्टार्ट में बिल्कुल रैंडमली बहुत स्लो चली, आपने उसकी स्पीड इंक्रीज़ की, फिर इंक्रीज़ की, फिर इंक्रीज़ की, फिर इंक्रीज़ की। इसकी एग्जांपल मैं ऐसे देता हूँ। कभी बचपन में आपने लट्टू घुमाया, लट्टू जो होता है साथ में उसके एक छड़ी होती है और इसके साथ मैं तो उसे शंटा बोलता हूँ, मैंने बड़ा दौड़ाया हुआ है वो, जो मिडिल क्लास लोग हैं वो मेरी बातों को समझ रहे होंगे। एक लट्टू होता है, उसे आप ऐसे करके घुमाते हैं, वो स्लो स्लो चल रहा होता है। आप फिर वो छड़ी और शंटे के साथ ऐसे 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 उसको मारते हैं बार बार, तो उसकी स्पीड बूस्ट करती रहती है, ठीक है। उसकी स्पीड इतनी बूस्ट कर जाती है कि एट the end वो फुल स्पीड पे घूम रहा होता है और उसके नीचे वो तो कौन सी जो है वो ऐसे ऐसे करके रोटेट कर रही होती है। इसकी एक और एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ। आपके पास लूडो की जो गोटी या टानियाँ जैसे हम बोलते हैं, अगर आप उसको ऐसे छोड़ेंगे ना, जितनी स्पीड से आप छोड़ेंगे वो पहले स्लो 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 ऐसे घूमेगी। अगर आप उसको और भी घुमाना चाहते हैं then you can actually run that via kind of, uh, some kind of air pressure, तो वो और भी तेज़ घूम जाएगी। इसकी एक और एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ। कभी आपने पार्क में झूले लिए, स्टार्ट में वो झूला चलता है स्लो स्लो, ये चल रहा है, ठीक है, फिर क्या होगा, वो नीचे से और फोर्स लगाते रहते हैं और फोर्स लगाते रहते हैं, और अक्सर औकात आपने देखा होगा वो फोर्स जाते हुए झूले को लगाते हैं, यानी कि झूला ऐसे गया पीछे, फिर जब ऐसे आएगा ना फिर उसको और बूस्ट किया जाएगा, फिर वो वापस आएगा, उसे फ्री हैंड छोड़ते हैं, फिर जब ऐसे जाता है फिर उसको और बूस्ट करते हैं। तो वो जो बूस्टिंग की टेक्निक है पहले स्लो से स्टार्ट होके एक स्पीड पे जाती है, ठीक है। हम यहाँ पे बूस्टिंग को आप समझते हैं कि बूस्टिंग होती क्या है देसी एग्जाम्पल्स के बाद। Boosting is an ensemble modeling technique that attempts to build a strong classifier from the number of weak classifier, ठीक है। इसको आप स्ट्रॉन्ग क्लासिफायर को वीक क्लासिफायर से बनाना स्टार्ट करते हैं। अब इसमें वीक क्लासिफायर क्या है, डिसीजन ट्री का एक एल्गोरिथम। अगर आप मल्टीपल डिसीजन ट्री वीकली आपको, अ, क्लासीफाई करके दे रहे हैं चीज़ को, उनको वीक क्लासीफायर बोला जाएगा, ठीक है। If it is done by building a model by using weak models in series, ठीक है। अब वीक मॉडल से मुराद ये नहीं है कोई एक मॉडल नहीं सही चला, ये हमारा पहला मॉडल है डिसीजन ट्री, एक ट्री है। इसके बाद हम जब दूसरा ट्री लेके आएंगे वो उसमें जो वीक चीज़ें होंगी ना उन पे फिट होगा और उनको ज़्यादा इंप्रूव करेगा, फिर तीसरा और भी वीक को इंप्रूव करेगा। इसका मतलब पहले ट्री से तीसरा ट्री ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर रहा होगा। सो वीक लर्नर्स को हम इंप्रूव करते जाते हैं बूस्टिंग के अंदर इन सीरीज़, ठीक है। जो दूसरा है वो पैरेलल और ये सीरीज़ में है। अगर आप इलेक्ट्रिक को पढ़ते हैं, यानी कि इलेक्ट्रिक सर्किट्स आपने पढ़े हुए हैं, अगर आपको याद हो तो एक पैरेलल सर्किट होता है, एक सीरीज़ वाला होता है, और दोनों में वोल्टेज का फ़र्क होता है। So just to give you analogy, अगर आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं तो आपको बूस्टिंग और बैगिंग जो है वो सीरीज़ एंड पैरेलल सर्किट्स की बेस पे आपको समझ आ जाएगा, राइट।
अब हम देखते हैं जनाबे वाला कि किस तरीके से बूस्टिंग जो है वो काम करती है। बूस्टिंग किस लिए होती है पहले तो वो मैं आपको बता दूं। आज सुपरवाइज Machine Learning algorithm है, स्ट्रेटजी है Machine Learning के जो सुपरवाइज्ड यानी कि लेबलिंग मेथड के साथ चलती है। ये अनसुपरवाइज्ड नहीं है, दिस इज अ सुपरवाइज्ड, इसमें आपको लेबल देने पड़ेंगे। This combines the prediction of multiple weak models, base models to generate a powerful ensemble model. ठीक है, हमें पहले भी पता है ये। Boosting as opposed to classical ensemble approaches like bagging और एवरेजिंग, बैगिंग को एवरेजिंग भी बोलते हैं, focuses on successfully, successively training the basic model in a way that emphasizes misclassified samples from the prior iteration, prior iteration. अब इसका मकसद क्या है? इसका मतलब ये है कि जब आपने ये वाला एल्गोरिथम चलाया, इस एल्गोरिथम के बाद जो दूसरा एल्गोरिथम होगा, जहां जहां पे इसने मिसक्लासीफाई किया है ना, इस अगले ट्री ने उन क्लासेस को करेक्टली क्लासीफाई करने की कोशिश करनी है। अगर ये भी कोई मिसक्लासीफाई कर देता है, जो कल वाले मैट्रिक्स मैंने आपको क्लासिफिकेशन के पढ़ाए थे आपको याद होंगे, तो ये और भी आगे सही तरीके से क्लासीफाई करने की कोशिश करेगा। सो आहिस्ता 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 ये एरर्स को रिमूव करने की कोशिश करता है, यानी कि मिसक्लासिफिकेशन को रिड्यूस करने की कोशिश करता है। और यही काम हमारा थर्ड स्टेप में होता है, यानी कि as compare to other model जिनमें बैगिंग या एवरेजिंग है, हमारे पास ये एक दफ़ा ट्रेन होगा, फिर ट्रेन होगा, फिर ट्रेन होगा, फिर ट्रेन होगा। ऑन दी अदर साइड जो बैगिंग की अप्रोच है उसमें सारे इकट्ठे चलते हैं। So now you can see the difference कि बैगिंग जो है वो सारे इकट्ठे चल रहे हैं, बूस्टिंग जो है वो एक को इंप्रूव कर रहा है। अब आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि बूस्टिंग जो है वो ज़्यादा टाइम लेगा as compare to bagging. Bagging में क्या होगा, आपने एक रैंडम फॉरेस्ट का एल्गोरिथम चलाया यहाँ पे और सारे के सारे ट्रीज इकट्ठे चल पड़े, पैरेललाइजेशन यहाँ पे चल पड़ी। बूस्टिंग के अंदर एक चला, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, जब तक पहला ख़त्म नहीं होता दूसरा नहीं चलता, जब तक दूसरा ख़त्म नहीं होता तीसरा नहीं चलता। ठीक है, so that is why we need to be very careful when we are using boosting algorithm. ठीक है, अब हम आगे चलते हैं। बूस्टिंग का गोल क्या है? Why do we need to use the boosting algorithm? यहाँ पे ये एक डायग्राम आपको नज़र आ रही है, वीक लर्नर्स को स्ट्रॉन्ग करना है। इसका मेन मकसद ये है कि आपने ये वीक लर्नर्स को स्ट्रॉन्ग करना है। वीक लर्नर्स कौन से होते हैं? ऐसे लर्नर्स जब वो काम कर रहे हों तो एम ही मिस क्लासीफाई करते हैं। आपको याद होगा, या आप खुद या आपका छोटा भाई एक ऐसे बच्चे हैं जब उन्हें काम भेजा जाता है वो जानबूझ के गलत करके आते हैं। क्यों गलत करके आते हैं ये आपको भी पता है कि वो एक दफ़ा गलत करेंगे दोबारा उन्हें कोई काम नहीं बोलेगा। So when they do this wrongly, तो कोई बंदा अगर सुपरवाइज कर रहा है कि ये तुमने गलत किया, जानबूझ के किया, चलो दोबारा से ठीक करके आओ, तो क्या होगा, वो सुपरविजन जो है सुपरवाइज Machine Learning के अंदर वो दोबारा जाएगा और काम को ठीक करके आएगा।
सो इसी तरह से कुछ वीक लर्नर्स जो हैं चीज़ों को इग्नोर करते हैं, ठीक है। आपने क्या करना है, जब बूस्टिंग का एल्गोरिथम चलता है, वो जो इग्नोर कर रहे हैं ना चीज़ों को, उन पे ज़्यादा कड़ी निगरानी रखी जाती है, यानी कि वीक लर्नर्स को और निगरानी के अंदर देखा जाता है। जब उन्हें कड़ी निगरानी के अंदर देखा जाता है वो अच्छा परफॉर्म करते हैं, अगर ना अच्छा परफॉर्म करें तो you know what they can do, ठीक है, तो वो फिर किसी और वीक लर्नर्स को पकड़ लेते हैं। दिस इज सेम एनोलॉजी, और हमारा मकसद भी यहाँ पे ये है, the goal is to prioritize samples that were incorrectly categorized, ठीक है। अब वही बात कि सारी ज़िंदगी एक बंदा अच्छा काम करता रहे, एक दफ़ा कोई गलती होगी या एल्गोरिथम ने वहाँ से पकड़ लेना। वही बात है ना कि वो एक पंजाबी दी कहावत है, खवाए दा ना है रवाए, खवाए दा ना नहीं रवाए दा ना है, ठीक है। यानी कि जिस बंदे ने खिलाया पिलाया, आपको पाल पोस के बड़ा किया है, उसकी बात नहीं कोई करता कि यार इसने बड़ी मेहनत की है, लेकिन अगर उसने एक आधी लगा दी ना तो फ़ौरन होना रवाए दा ना है, ये मारता बहुत है, ठीक है। सो यही चीज़ यहाँ पे है। The goal is to prioritize samples that were incorrectly categorized. हमारा मकसद ये है कि जो मिसक्लासिफाइड सैंपल्स हैं इन प्रीवियस इटरेशंस, उनको हमने करेक्टली कैटेगराइज करना है। Allowing the model to learn from its mistakes, उनकी गलतियों से उसे सिखाना है, and improve its performance iteratively. Iteratively क्या है कि आप पहले एक सर्कल चलाएंगे, याद रखें वो एग्जाम्पल कि एक बंदा दौड़ के गया, अगर उसने लैप्स जो पाँच मिनट में पूरा करना था नहीं हो सका, अगला बंदा और भी तेज़ दौड़ेगा, उससे अगला और भी तेज़ दौड़ेगा, उससे अगला और भी। सो ये वही चीज़ें हैं कि जब आप किसी, किसी चीज़ को बूस्ट कर रहे होते हैं, at that point you can actually, uh, increasing the weak learners performance, ठीक है। अब आगे आपको ये समझ आ गई होगी कि ये बंदा जो वीक लर्नर है इसको स्ट्रॉन्ग करना, ठीक है, यानी कि डीमोटिवेटेड लोगों को मोटिवेट करना। बूस्ट करने का मतलब भी यही होता है कि आप किसी की, किसी को मोटिवेट करके उसको बूस्ट कर देंगे, नहीं भाई तू तो बहुत कुछ कर सकता है, ठीक है। और पाकिस्तान में वैसे भी अल्लाह खैर करे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशनल स्पीकर जो हैं वो आ रहे हैं आगे, खुद कुछ ਕੀਤਾ ना होवे लेकिन उन्होंने दसना है जब बढ़ा चढ़ा के आया कि तुसी मोटिवेट हो जाओ, यानी कि चीज़ वो जो आपको बातों से मोटिवेट कर दे या आपको काम करके मोटिवेट कर दे। सो नाउ बूस्टिंग जो है आपको बूस्ट करने का नाम है, आपके मॉडल को बूस्ट करने का नाम है। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा आपको। अब इन चीज़ों पे मैं एम्फसाइज क्यों कर रहा हूँ उसकी रीज़न मैं आपको बताता हूँ कि बूस्टिंग आपको समझ आ गई, everything will be clear for you. Okay, how does boosting works? Boosting कैसे काम करती है? How does boosting work, not works, S नहीं लगाना क्योंकि डज के साथ ई एस लग गया, इंग्लिश भी साथ साथ पढ़ते हैं हम। खैर, firstly a model is built from the training data. सबसे पहले एक मॉडल जो है वो ट्रेनिंग डेटा से बनता है।
Then the second model is built which tries to correct the errors present in the first model. ठीक है, पहला मॉडल बनता है, यानी कि ये पहला मॉडल बना, ठीक है, फिर दूसरा जो है ना पहले की गलतियां पकड़ के उनको सुधारने की कोशिश करेगा। ठीक है, सो ये दो चीज़ें आपको याद होगी, फर्स्टली एंड सेकेंडली आपने क्या करना है, then the second model is built which tries to correct the errors present in the first model. This procedure is continued and models are added until either the complete training data set is predicted correctly or the maximum number of model is added. अब होता क्या है, अब सुनिएगा ज़रा गौर से। पहला मॉडल रन किया, फिर दूसरा रन किया जिसने पिछले की गलतियां पकड़ ली, फिर तीसरा रन किया जिसने उससे पिछले की गलतियां पकड़ ली। ये प्रोसेस तब तक चलेगा जब तक या तो वो वैल्यू मीट हो जाए, यानी कि अगर मैंने लिखा है कि 100 डिसीजन ट्री चलाने से ज़्यादा नहीं, या तो वो मीट हो जाए, या ऐसा हो कि सारी की सारी मिसकरेक्शन जो है वो करेक्टली प्रिडिक्ट हो जाए। ठीक है, दो ही गोल हो सकते हैं, तब तक ये मॉडल चलता रहेगा। अब अक्सर औकात लोग क्या करते हैं, ना तो यहाँ पे डेप्थ ऑफ ट्रीज बताते हैं और ना ही ये बताते हैं कि कौन सी एरर आपने एट the end देखनी है, कॉल बैक फंक्शन उसे बोला जाता है। सो आपके पास क्या होता है, ये मॉडल चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है और बहुत ही ज़्यादा टाइम लेता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इसको चला के हमारी एक्यूरेसी बहुत ही क्लास की हो जाएगी, नहीं, वो मॉडल ओवरफिट हो जाएगा, क्योंकि हमें चाहिए ट्रेनिंग डेटा पे ही नहीं, टेस्टिंग डेटा पे भी एक्यूरेसी अच्छी चाहिए हमें। So because of that boosting algorithm जो हैं, जब हम इन पे काम करते हैं ये तब तक चलते रहते हैं जब तक predicted correctly classifying the maximum number of model is added, या जो आपने मॉडल बताए वो ऐड हो जाए या आपकी क्लासिफिकेशन करेक्टली हो जाए। अब इसको एक और लहजे में मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले इनिशियलाइज वेट होते हैं, यानी कि at the start of the process each training example is given equal weight. सारे के सारे डेटा सेट को इक्वल वेटेज दी जाती है, सभी को इक्वली पढ़ा जाता है और उन सारी इक्वल वेटेज की बेस पे आप आगे चलते हैं। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ, जितने भी क्लास में बच्चे हैं सभी को कहा जाता है आप सारे ही मेरे लिए बहुत प्यारे हो। बात को सुनिएगा, सभी मुझे बहुत प्यारे हैं, ठीक है, मेरे क्लास के स्टूडेंट सारे के सारे मुझे बहुत प्यारे हैं। पहली चीज़ आपके माइंड में बैठ गई। अब अगली चीज़ क्या है, इनिशियलाइज मैंने कर दिया कि आप सभी बहुत अच्छे हो। आगे बात करते हैं train a weak learner. The weighted training data is used to train a weak learner. A weak learner is a simple model that outperforms random guessing only, uh, only marginally. A decision tree with a few levels, for example, can be employed as a weak learner. अब मैं क्या करता हूँ, उन सारे स्टूडेंट जिनको मैंने बोला कि आप सारे ही अच्छे हो, ये यार एक टेस्ट तो पकड़ो, इसको परफॉर्म करके दिखाओ, ठीक है। अब आपको भी पता है जो रैंडमली मैंने क्विज लिया है सारी क्लास से, ठीक है, और उस क्विज को अगर हम एक मॉडल का नाम दें, सारी क्लास तो अच्छा परफॉर्म नहीं ना करेगी, कुछ अच्छा परफॉर्म करेंगे, कुछ अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे स्टूडेंट्स। तो उस बात को यहाँ पे मैं बोलता हूँ कि आपने पहले क्लास को बोला आप सारे बहुत अच्छे हो, क्या बात है आपकी, आप सभी का इक्वल वेटेज है, सभी को एक ही क्वेश्चन पेपर मिल रहा है।
अब जब सारे परफॉर्म करते हैं, कुछ अच्छा स्कोर लेते हैं, कुछ वीक लेते हैं, आपने क्या करना है, जो अच्छा स्कोर ले रहे हैं उनको कहना बहुत अच्छी बात है, जो वीक ले रहे हैं ना आपने उनको बताना है कि यार क्यों आपके कम नंबर आए, और उनको ट्रेन करना स्टार्ट कर देना है, यानी कि उनको और भी नॉलेज देना है कि इस क्वेश्चन का आंसर ये था, इस क्वेश्चन का आंसर ये था, इस क्वेश्चन का आंसर ये था। अब होगा क्या, जब वो जो स्टूडेंट आपके वीक लर्नर्स हैं या वो स्टूडेंट जो सही तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाए, उनमें से कोई ऐसे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको क्वेश्चन भूल गया, यानी कि वो लाइक हैं लेकिन क्वेश्चन भूल गया, वो तो पहले पहले मॉडल में ही, यानी कि पहले पहले ही दफ़ा ही वो अच्छा सीख जाएंगे। लेकिन कुछ ऐसे ढीठ स्टूडेंट होते हैं जिनको कहते भी रहो वो काम नहीं करते, बैक बेंचर्स हो गए, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, उनको जितना मर्जी डांट लो, डपट लो, जो मर्जी बोल लो, वो काम अच्छा नहीं करते। तो आपने क्या करना है, उनको बार बार ट्रेन करते हैं until unless they perform better और at least to the level of other people, ठीक है। सो इस चीज़ को हम बूस्टिंग बोलते हैं। अब यहीं पे वही चीज़ बताइए, train a weak learner and then error calculation. The error of the weak learner on the training data is computed. The weighted sum of misclassified cases constitutes the error. ठीक है, आपने क्या करना है, एरर को कैलकुलेट करते जाना है। इनिशियलाइज वेट किए, ट्रेन किया उन्हें, बार बार ट्रेन किया और एरर कैलकुलेट करते गए। अब देखें, जब आपने ट्रेन किया है ना एक दफ़ा, आपने दोबारा से एरर लेनी है, यानी कि एक दफ़ा आपने उन्हें बता दिया कि ये क्वेश्चन पेपर है, इसको हल करो, कुछ अच्छा हल कर लेते हैं, कुछ नहीं हल कर पाते, आप उनको जो सही वाले स्टूडेंट्स नहीं हैं, जो लाइक स्टूडेंट नहीं हैं, आप उनको दोबारा से ट्रेन करो। अब उनकी बात पे नहीं छोड़ देना कि सर मुझे समझ आ गई, ना ना ना, दोबारा से क्वेश्चन पेपर दो उन्हें। दोबारा से क्वेश्चन पेपर दिया, अगर वो अच्छा परफॉर्म करें ठीक, वरना दोबारा उनको ट्रेन करके क्वेश्चन पेपर दो। तो इस प्रोसेस को इटरेटिवली आपने परफॉर्म करना है, and this is the process of boosting in machine learning algorithm, ठीक है। सो एग्जाम्पल को अगर आप मद्देनजर रखें, डेटा पॉइंट आपके स्टूडेंट्स हैं, जितने भी एक्सेल की शीट के अंदर स्ट्रक्चर डेटा है, और आपका मॉडल जो है डिसीजन ट्री, वो आपका पहला क्वेश्चन पेपर आप उसको रन करते हैं, फिर जो अच्छा परफॉर्म करते हैं वो ठीक, वरना एरर की बेस पे दोबारा से आप वेटेड, दोबारा से उन लोगों को वेटेज ज़्यादा देते हैं जो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे। अब यहाँ पे हमारे पास अपडेट वेट्स करते हैं, यानी कि आपने सिखाया जो अच्छा काम कर रहे हैं ठीक, जो नहीं कर रहे उन्हें आगे ले जाएं, रिपीट करें, फिर कंबाइन करें वीक लर्नर्स को। एट the end जब प्रोसेस फिनिश हो जाए फिर आप बता सकते हैं कि इस क्लास में जो लोग हैं वो कितना अच्छा परफॉर्म कर पा रहे हैं और इनका रिजल्ट फ्यूचर में कैसा आ सकता है। So this is how it simply works. Initialize the weight, train a weak learner, error calculate करें, then update करें वेट्स को क्योंकि आपने अगला ट्री चलाना है, फिर रिपीट करें दोबारा से एरर कैलकुलेट करके दो से चार तक स्टेप, ये जो दूसरा स्टेप है एक दो तीन और ये चार, अपडेट वेट्स तक बार बार रिपीट करें प्रोसीजर को, फिर एट the end combine करें वीक लर्नर्स को और फोरकास्ट कर दें।
This is how it works, ठीक है। बूस्टिंग ऐसे काम करती है, राइट। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब यहाँ पे ट्रेनिंग सेट जो है हमारे पास, अगर आप गौर करें, सो ट्रेनिंग सेट जो हमारे पास है इसको आपने सबसेट किया एक डेटा के अंदर, ठीक है, पहला सबसेट आपने बना लिया। अब इस, सॉरी ये सबसेट वन है नॉट टू, सो इस सबसेट को ट्रेन किया, वीक लर्नर्स को पकड़ा, टेस्ट किया, उनकी फॉल्स प्रेडिक्शन को दोबारा से ले आए, फिर उनका एक सबसेट बनाया, सबसेट टू जिसको बोलते हैं, यानी कि सिर्फ वो लोग जो वीकली परफॉर्म कर रहे हैं यहाँ पे, नोट दोज जो वीकली परफॉर्म नहीं कर रहे। आपने सिर्फ वो लेने हैं नेक्स्ट सबसेट में जो वीकली परफॉर्म कर रहे हैं, बाकियों को सिर्फ साथ रखना है। ये सबसेट टू हो गया। फिर उसके वीक लर्नर लिए जिन्होंने फॉल्स प्रेडिक्ट किया था, फिर सबसेट अगला बनाया, वीक लर्नर्स किए और ओवरऑल प्रेडिक्ट कर दिया। सो ये प्रोसेस, ये डॉट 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 का मतलब है कि बार बार आपने परफॉर्म करना है, एट द एंड आपका ओवरऑल प्रेडिक्शन जो है वो अच्छी हो जाए। This is the process of boosting which is very easy to understand. अगर आपको इसकी समझ आ जाती है then it would be nice for you to have this in your notebook. अब बूस्टिंग को कुछ अल्फाज के अंदर मैं क्ला-, आपको बताता हूँ। The boosting approach is designed to produce a strong learner that is accurate on the training data. हम ट्रेनिंग डेटा की बात कर रहे हैं, and can generalize effectively to a new data, यानी कि टेस्टिंग डेटा या कोई भी अननोन डेटा, ठीक है। याद करें वो एग्जाम्पल जहां पे आपको मैंने बताया था कि ट्रेनिंग डेटा तो मैटर करता ही करता है, लेकिन टेस्टिंग डेटा हमारे लिए ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो हमें ओवरफिटिंग से बचाता है। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट नहीं पता तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, आप पहले पिछली वीडियोस देख लें ताकि आप यहाँ पे आके कहीं इधर उधर ना घूमते रहें, ठीक है। ओवरफिटिंग अंडरफिटिंग का कॉन्सेप्ट आपको पहले समझने हैं, राइट। सो यहाँ पे न्यू डेटा के ऊपर आप इसको लगाते हैं। The algorithm can produce a model that is more accurate than any of the individual weak learners by merging many weak learners. मतलब क्या है, आपने डिसीजन ट्री को चलाया, जो गलतियां हुई अगला डिसीजन ट्री, जो उससे गलतियां हुई उससे अगला डिसीजन ट्री। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर अकेला एक डिसीजन ट्री आप चलाते हैं वो अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा as compare to these all decision trees जिनको आपने एनसेम्बल किया। इन अदर वर्ड्स, इत्तफाक में बरकत है, अकेला डिसीजन ट्री कुछ नहीं कर पाएगा, दे शुड वर्क टुगेदर, ठीक है, टीम अप करना है उन्हें। On the other side boosting का जो मॉडल ट्रेन होता है that performs far better than individual model, simple, ठीक है, ये क्लियर हो गया आपको। अब एडवांटेजेस देखते हैं बूस्टिंग के कौन-कौन से एडवांटेजेस हैं। मैं सिर्फ हेडिंग्स बताऊंगा आपको ताकि आपको पता चले। ये इंप्रूव करता है आपकी परफॉर्मेंस को, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मॉडल्स को मिला के बना है, परफॉर्मेंस को इंप्रूव करेगा, बाइसनेस एंड वेरिएंस को रिड्यूस करेगा और more accurate and robust prediction देगा, पहली चीज़। Then this is able to handle complex data. Complex data कौन-कौन सा होता है?
For example complicated data pattern यानी कि non linear, non, non linear correlation and interaction वाला डेटा, ठीक है। आप कोई भी ऐसा डेटा यूज़ कर सकते हैं जो नॉन लीनियर है, जिसकी, अ, फॉर एग्जांपल नॉर्मलाइज्ड नहीं है या there is some issues with that data, यानी कि नॉन पैरामेट्रिक है, तो आप उसको यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। यही नहीं, रोबस्टनेस टू नॉइज भी है। When compared to other machine learning techniques, boosting is less vulnerable to noise in training data since it focus, focuses on misclassified samples and gives greater weightage to them. Means to say, आपका डेटा नॉइजी सैंपल्स यानी कि आउटलायर्स को भी अच्छे से डील कर लेगा। यानी कि अगर आप इस एल्गोरिथम को चलाते हैं, आपके आउटलायर्स का कोई मसला नहीं है, ये आउटलायर्स को अच्छे से हैंडल कर लेगा। फ्लेक्सिबिलिटी क्या है? Boosting algorithms are versatile and can be employed with a variety of base models and loss functions, allowing for customization and adaptation, adaptation to various problems. यानी कि फ्लेक्सिबल है, आप इसको अपनी मर्जी से यूज़ कर सकते हैं। इजीली इंटरप्रेटेबल है, ठीक है, as compare to other models जहाँ पे ब्लैक बॉक्स मॉडल्स होते हैं, फॉर एग्जांपल न्यूरल नेटवर्क और सम अदर मॉडल्स, जो बूस्टिंग मॉडल्स है ये हमारे पास अच्छे से परफॉर्म करते हैं। ऑन द अदर वे लोग इसको भी ब्लैक बॉक्स मॉडल बोलते हैं। For example, while boosting models are frequently referred to as black box models, they can nevertheless provide some interpretability through features, feature importance ranking, which can aid in understanding the relative value of various features in the prediction process. इसकी मिसाल मैं कैसे देता हूँ? इसकी मिसाल ये है, ब्लैक बॉक्स मॉडल्स क्यों बोला जाता है कि ये फीचर्स की बेस पे इंपॉर्टेंस गेन करते हैं। से फॉर एग्जांपल, अगर आपकी एक क्लास मिस क्लासीफाई हो गई है, इसने उस क्लास को देखना है और ये देखना है किस एक फीचर की वजह से वो क्लासेस मिस क्लासीफाई हो रही हैं, फिर उस फीचर को पकड़ना है डेटा पॉइंट से और उसको दोबारा से अच्छे से ऑप्टिमाइज करके ट्रेन करना है, ठीक है। यानी कि इंपॉर्टेंट फीचर्स को ये अपने पास लेते हैं और वो इंपॉर्टेंट फीचर्स लेने से मुराद ये है कि आपका वेरिएंस और बायसनेस कम हो जाएगी, ठीक है। यानी कि जो गलत प्रेडिक्ट कर रहे हैं उनको पहले देखा जाएगा। इससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपके डेटा सेट में इंपॉर्टेंट फीचर्स कौन-कौन से हैं, ठीक है। यानी कि आपके अगर 16 कॉलम्स हैं तो 16 में से कौन से ऐसे कॉलम्स हैं जो बूस्टिंग एल्गोरिथम में प्रियोरिटी पे आ रहे हैं। इनका मतलब ये भी होगा कि वो जो प्रियोरिटी पे आ रहे हैं वो ज़्यादा इंपैक्टफुल है Machine Learning मॉडल के लिए। यहाँ तक क्लियर हो गया, होपफुली हो गया होगा, वरना प्लीज़, अ, आप इसको देख लीजिएगा एक दफ़ा दोबारा। अब एप्लीकेशन में क्या क्या है जी, आप बूस्टिंग एल्गोरिथम को क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम्स के लिए like spam detection, fraud detection and disease diagnosis के लिए यूज़ कर सकते हैं, रिग्रेशन प्रॉब्लम्स के लिए यूज़ कर सकते हैं, एनएलपी टास्क के लिए यानी कि नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, इमेज एंड स्पीच रिकग्निशन के लिए यूज़ कर सकते हैं, रिकमेंडेशन सिस्टम्स के लिए एंड टाइम सीरीज एनालिसिस के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं ये। तो 6 डिफरेंट किस्म की इसकी एप्लीकेशन है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि बूस्टिंग एल्गोरिथम होते क्या हैं और क्यों ये इंपॉर्टेंट है, इनके फ़ायदे कौन-कौन से हैं, प्रोज क्या हैं और किस तरीके से ये काम करते हैं। अब हम क्या देखने वाले हैं, हम ये देखने वाले हैं कि टाइप्स कौन-कौन सी एल्गोरिथम्स की जो बूस्टिंग के अंदर आते हैं। बैगिंग के अंदर हमने रैंडम फॉरेस्ट पढ़ लिया था, but now we are going to see the types of algorithms in boosting ensemble methods.